Hello parents, welcome to Convenient Studies. आज के इस video में मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूँ Sight Words क्या होते हैं और आप बच्चों को इन्हें कब से पढ़ाना शुरू कर सकते हैं। ये बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है और साथ ही साथ कुछ ऐसे तरीके भी आप लोग के साथ share करूंगी जिसके थ्रू आप बच्चों को Sight Words बहुत अच्छे से और आसानी से पढ़ा सकते हैं। तो बने रहिएगा एंड तक। Sight Words ऐसे वर्ड्स होते हैं जो बच्चे देख कर सीखते हैं। जैसे अगर उनकी आप टेक्स्ट बुक देखेंगे तो टेक्स्ट बुक में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। आप एक ही पेज ले लीजिए, उस एक पेज में कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे जो बार बार रिपीट होंगे, जैसे कि एंड है, द है, इट। यही वर्ड्स जो बार बार रिपीट होते हैं यानी फ्रिक्वेंटली रिपीट होते हैं उन्हें हम कहते हैं Sight Words. Sight Words बच्चों को पढ़ाना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये वर्ड्स जैसा कि मैंने कहा फ्रिक्वेंटली रिपीट होते हैं बच्चों की टेक्स्ट बुक में। तो अगर आप चाहते हैं उनकी जो English है वो बहुत अच्छी हो जाए, रीडिंग उनकी बहुत अच्छी हो जाए, फ्लुएंटली वो English को रीड करे, उसके लिए आपको ये उन्हें पढ़ाना बहुत जरूरी। बच्चे जो अटक अटक के पढ़ते हैं ना English, वो नहीं पढ़ेंगे अगर वो Sight Words अच्छे से जानते हो। उनकी English पढ़ने की जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। कब से आपको ये पढ़ाना स्टार्ट करना चाहिए? देखिए, इसके लिए कोई एज नहीं है कि आप कब से इन्हें पढ़ाएं। अगर बच्चे को capital letters, capital letters and small letters दोनों आते हैं, खासतौर पे अगर स्मॉल लेटर वो अच्छे से जानते हैं, पहचानते हैं हर लेटर को, तो उसके बाद आप उन्हें ये पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए फोनिक्स पहले आए और फोनिक्स के बाद सीवीसी वर्ड्स उन्हें आए, उसके बाद ही आप ये पढ़ाएंगे, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर उन्हें स्मॉल लेटर्स आते हैं तो उसके बाद आप उन्हें Sight Words जो है पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। इन्हें पढ़ाने से पहले फोनिक्स इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है? क्योंकि कुछ वर्ड्स जिसे कि बच्चे फोनिक्स की हेल्प से पढ़ सकते हैं, लेकिन कुछ वर्ड्स होते हैं जिसे कि फोनिक की हेल्प से नहीं पढ़ सकते। जैसे कि मान लीजिए मैं यही वर्ड ले लूं द, इसे हम प्रोनाउंस करते हैं क्या? द प्रोनाउंस करते हैं, द। अब टी का जो साउंड होता है वो हिंदी में अगर मैं लिखूं तो त होगा, एच का साउंड ह होगा और ई का साउंड ए होता है, ठीक है। तो इस, इससे कहीं पर भी द साउंड नहीं आ रहा है। तो ये जरूरी नहीं है कि आप बच्चों को Sight Word सिखाने से पहले फोनिक्स और सीवीसी वर्ड सिखाएं, उसके बाद ही आप बच्चों को Sight Word सिखा सकते हैं। आप शुरुआत कर सकते हैं बच्चों को Sight Words पढ़ाने की। कुछ ऐसे शब्द ले लीजिए जो बार बार यूज होते हैं और बहुत इजी है, जैसे कि आई इज हो गया, इफ हो गया, इस तरह के जो वर्ड्स हैं मतलब Sight Words हैं वो आप ले सकते हैं। इनसे आप शुरुआत कर सकते हैं Sight Words पढ़ाने की। मैंने इस तरीके से देखिए घर पर ही जो है फ्लैश कार्ड की तरह कुछ Sight Words जो है इस तरह पेपर पर लिख लिए हैं। आप चाहे जो कलरफुल क्राफ्ट पेपर आते हैं आप उन पर भी बच्चों को इस तरीके से जो है सिंपल Sight Words जो है वो आप लिख कर दे सकते हैं। मैंने बहुत सारे जो है ये देखिए बना के रखे हुए हैं। अब इनकी हेल्प से आप कैसे बच्चों को सिखा सकते हैं? सारे वर्ड्स जो है बच्चे एक दिन में तो नहीं सीख सकते हैं, तो आप शुरुआत में जैसे कि फाइव वर्ड्स ले लीजिए। तो इस तरह से देखिए मैंने फाइव वर्ड्स ले लिए हैं और इन फाइव वर्ड्स को यहाँ पर पिन अप कर लिया है। बाकी के जो कार्ड्स है उन्हें भी इसी तरह से फाइव फाइव वर्ड्स में आप डिवाइड कर लीजिए। फाइव वर्ड्स यानी कि थोड़ा ईजी हो जाएगा बच्चों के लिए। अगर छोटे बच्चे हैं, थोड़े बड़े हैं और आपको लगता है कि वो ज्यादा कर सकते हैं तो आप टेन वर्ड्स भी ले सकते हैं।
अब इन फाइव वर्ड्स को जो है फाइव डेज तक आप रिपीट करवाइए बच्चों से, यानी उन्हें दिन में एक या दो बार इन कार्ड्स को दे दीजिए और उन्हें कम से कम चार पांच बार इन्हें पढ़ने के लिए कहिए, जैसे कि और देख कर पढ़ने के लिए कहिए। इस तरह से वो बार बार जब इसे रोज देखेंगे तो उन्हें जल्दी ये वो रिकग्नाइज कर पाएंगे कि ये वर्ड कौन सा है। अच्छे से ये फाइव वर्ड्स सीख जाए, उसके बाद आप इसमें से दूसरे फाइव वर्ड्स लीजिए जो कि आपको लगता है ईजी है और उन्हें पिनअप कर लीजिए और फिर उनसे बच्चों को आप प्रैक्टिस करवाइए। इसी तरह से देखिए ये सारे जो भी Sight Words है आप लिख सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं डेली प्रैक्टिस के लिए। और भी कुछ तरीके हैं जो मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूँ। अब पहला तरीका आपने देखा, अगर उस तरीके से आपने बच्चों को जो है प्रैक्टिस करवा दी है तो आप चाहे उन्हीं वर्ड्स को फिर से इस तरीके से लिख कर दे सकते हैं ताकि बच्चों के जो दिमाग में है अच्छे से बैठ जाए, वो बहुत अच्छे से जो है इन्हें रिकॉग्नाइज करना स्टार्ट कर दे। या फिर अगर आपको लगता है कि कोई ऐसे वर्ड्स है जिसपे बच्चे बच्चे जो है वो अटक रहे हैं, यानी कुछ तो वर्ड्स होंगे Sight Words जो बहुत जल्दी बच्चे कैच कर लेंगे और कुछ होंगे जिसमें बच्चों को थोड़ी सी मुश्किल होगी, तो उस तरह के वर्ड्स आप ले सकते हैं और उसके लिए इस तरह से एक वर्कशीट तैयार कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है कलर it. आप उन्हें सिंपल स्केच पेन या फिर क्रियॉन्स दे दीजिए और उससे बच्चों को इन्हें कलर करने के लिए कहिए, या फिर फिंगर से कलरिंग करते हैं बच्चे, उस तरीके से भी बच्चों को इन्हें करने के लिए दे सकते हैं ताकि उनके लिए जो है थोड़ा इंटरेस्टिंग भी हो जाए और साथ में वो इसे रिकॉग्नाइज करना भी स्टार्ट कर दे। तो यहाँ पर बच्चे कलर करेंगे, यहाँ पर रीड करेंगे, यहाँ पर ट्रेस करेंगे। ट्रेस करने के बाद में वो यहाँ पर उस वर्ड को लिखेंगे। जितनी बार ट्रेस करेंगे, जितनी बार वो लिखेंगे, उतनी बार बच्चों को उस वर्ड को रीड करना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखिए काउंट करना है। जो वर्ड आप यहाँ पर सिखा रहे हो वही वर्ड यहाँ पर बच्चों को सर्कल करना है और उस वर्ड को काउंट करके लिखना है कि वो वर्ड कितने हैं। इसी तरीके से देखिए आप और भी बना सकते हैं कुछ दूसरे तरीके से, जैसे यहाँ पर देखिए ट्रेस करना है बच्चों को, फिर यहाँ पर बच्चों को इसी वर्ड को लिखना है, फिर यहाँ पर कलर करना है। कलर करने के बाद में देखिए यहाँ पर एक सेंटेंस है, तो इस सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर बच्चों को दे लिखना है। तो यहाँ पर बच्चे दे लिखेंगे और दे लिखने के बाद में इस सेंटेंस को रीड करेंगे। उसके बाद में देखिए एक इस तरीके का वर्ड सर्च आप दे सकते हैं बच्चों को। तो यहाँ है साइट वर्ड जो आपने दिया हुआ है उसे बच्चों को ढूंढना है और उस उसे कलर करना है। मान लीजिए जैसे यहाँ पर, और देखिएगा आप मैंने जिस तरीके से दिया है थोड़ा सा टी एच ई है, उसके बाद वाई नहीं दिया है, तो थोड़ा सा ये डिफिकल्ट है, यानी बच्चों को बहुत ध्यान देना होगा कि आखिर कौन सा वाला दे लिखा है, ये द लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देखिए यहाँ पर द लिखा हुआ है तो बच्चे इसे कलर करेंगे, यहाँ पर दे लिखा हुआ है, यहाँ पर स्पेलिंग गलत है। तो इस तरीके से जब आप देंगे ना तो बच्चों का क्या जो है कंसंट्रेशन भी इंप्रूव होगा अच्छे से। तो यहाँ पर भी ये दे की स्पेलिंग लिखी हुई है, यहाँ पर भी ये दे की स्पेलिंग है, तो बच्चों को इन्हें कलर करने के लिए कहिए जो भी स्पेलिंग है, जैसे ये फोर बॉक्सेस में आ रही है तो इन फोर बॉक्सेस को बच्चे यहाँ पर कलर करेंगे। ये एक और वर्कशीट मैंने तैयार की है। मान लीजिए कुछ ऐसे वर्ड्स है जिसमें बच्चों को अभी भी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि टू लेटर वर्ड्स जो होते हैं वो बच्चे जल्दी कर लेंगे, आसानी से कर लेंगे। थ्री लेटर वर्ड या फोर लेटर वर्ड में शायद थोड़ी डिफिकल्टी बच्चों को हो सकती है, तो उसकी प्रैक्टिस आप ज्यादा से ज्यादा करवाइए। जैसे मैंने यहाँ पर नाउ, आउट, दे ये वर्ड्स दिए हैं, तो यहाँ पर बच्चों को जैसे ये बच्चे रीड करेंगे आउट और फिर इसे काउंट भी करना है बच्चों को, या फिर आप कह सकते हैं बच्चों को कलर करने के लिए, जैसे आउट को एक कलर से कलर कर देंगे और फिर आउट को वो बच्चे काउंट करेंगे कितने हैं और फिर उसे यहाँ पर लिखेंगे। हर वर्ड को रीड करना है और रीड करके काउंट करना है। इसी तरीके से आप और भी दूसरे वर्ड्स दे सकते हैं जिनमें आपको लगता है कि बच्चों को डिफिकल्टी हो रही है, उन्हें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है रिकॉग्नाइज करने में, तो जितने ज्यादा बार वो उस वर्ड को देखेंगे उतना ही ज्यादा जल्दी वो उस वर्ड को सीख पाएंगे और उतने जल्दी वो उसे रिकॉग्नाइज कर पाएंगे। जो भी कार्ड्स में आपने वर्ड्स लिखे हैं उसकी आपने अच्छे से बच्चों को प्रैक्टिस करवा दी, साथ में आपने वर्कशीट से भी बच्चों को प्रैक्टिस करवा दी। जो वर्ड्स आपने प्रैक्टिस करवा दिए हैं उससे रिलेटेड आप इस तरह से सिंपल सेंटेंसेस बच्चों को दे सकते हैं और बच्चों को कह सकते हैं रीड करने के लिए। जैसे अब फिर इससे रीडिंग से आपको पता चल जाएगा कि कौन से वर्ड्स है जिसमें बच्चों को डिफिकल्टी हो रही है, कौन से ऐसे Sight Words है जो बच्चे अभी भी नहीं पढ़ पा रहे हैं ठीक से, वो अभी भी अटक अटक के पढ़ते हैं, तो उनके ऊपर आपको ज्यादा काम करना है। तो इस तरीके से आप बच्चों को सिंपल सेंटेंसेस दे सकते हैं लिखकर और इन सिंपल सेंटेंसेस को बच्चों को रीड करने के लिए कह सकते हैं। रीड करने के बाद में आप चाहे तो बच्चों को हाईलाइटर दे दीजिए और उससे जो है बच्चों को इन्हें हाईलाइट करने के लिए कहिए। जो भी Sight Words है या जो Sight Words उन्होंने पढ़ लिए होंगे उन Sight Words को बच्चों को हाईलाइट करना है। तो इस तरीके से आप दे सकते हैं और इन्हें रीड करने के लिए कह सकते हैं। जैसे I like my car, I see the bus, they see a green frog, I have a pen and a pencil, I am happy, that is an apple, we play in the water, look at the jet, he is a boy. बहुत इजी इजी जो है ये सेंटेंसेस हैं, तो ये सेंटेंसेस आप बच्चों को रीड करने के लिए दीजिए। आपको इससे बहुत अच्छे से ये चीज समझ में आ जाएगी कि बच्चों को कहाँ डिफिकल्टी हो रही है। तो ये था मेरा वीडियो Sight Words से रिलेटेड। Sight Words क्यों इंपॉर्टेंट है ये शायद आपको समझ में आ गया होगा और आपको किस तरीके से बच्चों को पढ़ाना है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। I hope ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आपके लिए ये हेल्पफुल रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you for watching.